Hello friends, welcome to the channel. आज हम बात करेंगे B.Ed सेकेंड ईयर के प्रैक्टिकल्स के बारे में। इसमें आपके थ्री practical फाइल्स बनेंगी, दो आपकी स्कूल इन टीचिंग प्रैक्टिस के लिए, एक दोनों पीडागोगी सब्जेक्ट के लिए एक एक, और एक फ़ाइल स्कूल बेस्ड एक्टिविटीज़ की। ये दोनों ही फाइल फाइल्स और प्रैक्टिकल्स आपके एक्सटर्नल इवेल्युएशन में यूज़ होंगी। जो स्कूल बेस्ड एक्टिविटीज़ फ़ाइल है, एस बी ए फ़ाइल जिसे हम कहेंगे, वो मैक्सिमम फिफ्टी मार्क्स की है, जिसमें थर्टी मार्क्स आपके एक्सटर्नल एग्जामिनर देंगे और ट्वेंटी मार्क्स इंटरनल। इसमें आपको तीन एक्टिविटीज़ करनी है। First is development of C C E in any pedagogy subject, जिसमें आप कंटिन्यूस एंड कॉम्प्रिहेंसिव इवेल्युएशन बनाएंगे दोनों पेडागोगी सब्जेक्ट्स में से किसी भी एक सब्जेक्ट पे। Second is development of learning material on one topic of any pedagogy subject. तो सेकेंड पॉइंट में आप एक लर्निंग मटेरियल तैयार करेंगे, जो भी टॉपिक आप अच्छा लगता है उस टॉपिक के ऊपर लर्निंग मटेरियल रेडी करके रखेंगे। Third is important point, reporting about school internship. After the school internship, the student teachers are required to prepare a report in which all the activities performed by them in the school during their stay of 16 weeks in the school. इस थर्ड पॉइंट के लिए ही इसे स्कूल बेस्ड एक्टिविटीज़ फाइल कहा जाता है, क्योंकि इसमें आप अपने 16 वीक्स का टोटल डेटा तैयार करके रखते हैं। इस फाइल में आप उन सारी एक्टिविटीज़ के बारे में डाल लिखते हैं जो आपने अपनी इंटर्नशिप के दौरान की हैं, चाहे वो टाइम टेबल तैयार करना हो, फीस रजिस्टर्स मेंटेन करने हो या टीचिंग वर्क हो। तो इस स्कूल बेस्ड एक्टिविटीज़ फाइल में आपको ये तीनों टॉपिक्स कवर करने हैं। जो रिपोर्टिंग है वो आप वीकली भी कर सकते हैं और डेली बेसिस पर भी कर सकते हैं। इस फाइल के ऊपर बेसिकली वाइवा कंडक्ट करवाया जाता है, ओरल क्वेश्चंस पूछे जाते हैं कि स्कूल बेस्ड एक्टिविटीज़ क्या होती है, कौन-कौन सी एक्टिविटीज़ में आपने पार्टिसिपेट किया, कौन से स्कूल में आपने टीचिंग प्रैक्टिस की, कौन से सब्जेक्ट्स पढ़ाते थे, सी सी ई क्यों ज़रूरी है, इस टाइप के क्वेश्चंस इसके अंदर पूछे जाते हैं। स्कूल बेस्ड एक्टिविटीज़ के अलावा आपको दोनों पेडागोगी सब्जेक्ट के बारे में एक एक फ़ाइल तैयार करनी होती है, जिसका थियरी एग्ज़ाम आप फर्स्ट ईयर में देते हो आपके टीचिंग सब्जेक्ट्स का, उनकी प्रैक्टिकल एग्ज़ाम्स सेकेंड ईयर में होती हैं। इसमें टोटल मार्क्स होते हैं हंड्रेड, यानी एक सब्जेक्ट के लिए हंड्रेड मार्क्स हैं। External examiner out of eighty marks देंगे और internal out of twenty marks देंगे। तो दोनों सब्जेक्ट्स के मिलाकर टू हंड्रेड मार्क्स आपके स्किल इन टीचिंग प्रैक्टिकल के हो जाएंगे। इसके अंदर आपको क्या-क्या लेसन्स तैयार करने हैं, तो ये एक फ़ाइल के बारे में बताया गया है। एक फ़ाइल के अंदर आपको पाँच माइक्रो लेसन लिखने हैं, पाँच मेगा लेसन्स लिखने हैं, एक डिस्कशन लेसन लिखना है और ट्वेल्व रियल टीचिंग लेसन्स लिखने हैं। हमने देखा कि आपको कौन-कौन सी फाइल्स प्रैक्टिकल के लिए बनानी है। अब हम देखते हैं प्रैक्टिकल देने जाते समय आपको कौन-कौन सा सामान लेकर जाना चाहिए। सबसे पहले है आपकी लेसन प्लान फाइल दोनों सब्जेक्ट्स के लिए, जो अच्छे से चेक हो और प्रिंसिपल से, स्टाफ से साइन भी हो। Second is S I P file या स्कूल बेस्ड एक्टिविटीज़ फाइल, ये फाइल भी आपके अच्छे तरह से चेक होनी चाहिए और उसके ऊपर सिग्नेचर्स होने चाहिए।
Third is chalk box. Chalk box आपको क्लास में टीचिंग के लिए यूज़ करने हैं तो आप ब्लैक, वाइट या कलरफुल जैसे चॉक्स की आपको ज़रूरत है वैसे चॉक्स ले जा सकते हैं। फोर्थ इज़ डस्टर. आप सबको पता है आप चौक से पढ़ाओगे तो उसकी जगह आपको इरेज भी करना पड़ेगा, तो डस्टर की ज़रूरत पड़ेगी। पॉइंटर का क्या यूज़ है? पॉइंटर से आप पॉइंट कर सकते हो जो टॉपिक आप बच्चों को दिखाना चाहते हैं या टॉपिक बोर्ड पे लिखी हुई जो चीज़ आप उनको शो करना चाहते हैं, पॉइंट करना चाहते हैं या चार्ट पे आप कुछ उन्हें पॉइंट आउट करना चाहते हैं तो पॉइंटर का यूज़ कर सकते हैं। अगर आप सिंपल ब्लैक बोर्ड पर पढ़ा रहे हैं तो आपको चॉक बॉक्स की ज़रूरत पड़ेगी और अगर वाइट बोर्ड पे हैं तो उसके लिए आप मार्कर्स का भी यूज़ कर सकते हैं। Six point is charts for each lesson plan, कि जो लेसन प्लान आप पढ़ाना चाहते हो उसके साथ अगर आपको चार्ट्स और कोई हेल्पिंग मटेरियल की ज़रूरत है तो वो आपको लेकर जाना चाहिए। Seventh is double sided tape, ताकि आप चार्ट्स या मॉडल्स को जहाँ प्लेस करना है उस जगह अच्छे से प्लेस कर सकें, दीवारों पर चिपका सकें या ब्लैक बोर्ड पर लगा सकें, इसके लिए डबल साइडेड टेप लेकर जाइए। अगर आपको टीचिंग करते समय किसी मॉडल की ज़रूरत है तो उसे भी अपने साथ ज़रूर लेकर जाइए। नाइन्थ इज़ लेसन प्लान, जो भी आप लेसन पढ़ाना चाहते हो उस लेसन प्लान को अलग से तैयार करो और एक फ़ाइल में डालकर लेकर जाइए। इन सब मटेरियल्स के साथ साथ आपको अपने roll numbers, I cards, Aadhaar card या कोई भी आईडी प्रूफ जो है जिसमें आपकी फ़ोटो है, नाम हो, वो उसको साथ लेकर जाना ज़रूरी है ताकि आपके आइडेंटिफिकेशन हो सके और एग्ज़ाम देते समय आपको किसी भी तरह की दिक्कत का सामना नहीं करना पड़े। Eleventh point is any other item, अगर आपको टीचिंग के लिए किसी भी और चीज़ की ज़रूरत है तो आप वो भी साथ में ले जा सकते हैं। यानी टीचिंग करने के लिए आप फुल्ली प्रिपेयर जाएंगे, किसी से आपको कोई मटेरियल लेने की ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए। जैसे अभी कोरोना का टाइम चल रहा है तो इस सिचुएशन में आपको सोशल डिस्टेंसिंग बनाकर रखना भी ज़रूरी है और ख़ुद की सेफ्टी के लिए आपको मास्क, सैनिटाइज़र ये सब चीज़ें अपने साथ लेकर जानी चाहिए इस practical के टाइम पे जो भी 2020 में होंगे इसमें। और साथ ही साथ आप अपना पूरा ध्यान रखें, किसी से भी आप ज़्यादा क्लोज़ ना आए और सोशल डिस्टेंसिंग का फॉर्मेट जो है उसे फॉलो करें। इसके बाद अब की बार कुछ बच्चों को प्रॉब्लम है क्योंकि वो क्वारंटीन में हैं तो वो ऑफिशियल में offline mode में एग्ज़ाम्स नहीं दे सकते हैं, तो उसके लिए सभी यूनिवर्सिटीज़ ने online mode में एग्ज़ाम देने की परमिशन दी है। अगर आप online mode में एग्ज़ाम देना चाहते हो तो आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है। सबसे पहले आप अपने मोबाइल में कोई भी गूगल मीट या ऐसा कोई ऐप डाउनलोड कर लीजिए जिसमें आपकी वाइवा जब कंडक्ट हो तो उसकी रिकॉर्डिंग रखी जा सके। आपका जो भी वाइवा होगा, practical कंडक्ट होगी, उसकी रिकॉर्डिंग रखी जानी ज़रूरी है। इसके लिए आप अपने कॉलेज से भी कंसल्ट कर सकते हैं कि कौन सी ऐप डाउनलोड करें जिससे आप वीडियो रिकॉर्डिंग रख सकें। तो वीडियो रिकॉर्डिंग टीचर्स भी रखेंगे और सेफ्टी के लिए आप खुद की भी रख सकते हैं। सेकंड जो चीज़ आपको ध्यान रखनी है वो कि आपके पास अगर ब्लैक बोर्ड अवेलेबल नहीं है तो मार्केट में पतले पतले बोर्ड्स आते हैं, रोलिंग बोर्ड्स आते हैं, उनको आप यूज़ कर सकते हैं।
फोर्थ नेक्स्ट इज़ जो भी मटेरियल्स आपको offline के लिए ज़रूरत होती हैं, जैसे कि लेसन प्लान्स हैं, मॉडल्स हैं, चाक, डस्टर, पॉइंटर, जो भी चीज़ें हैं वो अपनी हैंडी रखिए, ताकि जब आपका वाइवा चल रहा है तो आप उसी जब भी रिक्वायरमेंट हो उन्हें प्रोड्यूस कर सकें। आपकी जो एग्ज़ाम होगी वो वर्चुअल या सिमुलेटेड मोड में होगी, तो आपको ऐसा अज्यूम करना है कि आप बच्चों को पढ़ा रहे हैं और उस तरीके से पढ़ा सकते हैं। तो अगर आप online mode में एग्ज़ाम देना चाहते हैं तो अपने एग्ज़ाम सेंटर से कंसल्ट कीजिए, उनसे परमिशन लीजिए और साथ ही उनसे कौन सी ऐप डाउनलोड करनी है, क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, क्या डेट है, ये सब चीज़ें आप कंसल्ट कर कर रेडी रहिए। offline mode वाले भी अपना सारा सामान मटेरियल लेकर रेडी रहिए। And all the best for your exams. Keep watching. Videos अच्छी लगें तो लाइक कीजिए ताकि मैं आपके लिए इसी टाइप में और वीडियोस बनाकर पोस्ट कर सकूं। Thank you very much. All the best.